हेलो गाइस, welcome. Burn के एक और लेक्चर के अंदर आपका स्वागत है। burn की लास्ट क्लासेस के अंदर अपन ने डिस्कस किया था burn की डेफिनेशन, इसके कारण, क्या इसकी क्लिनिकल फीचर्स होते हैं, क्या रूल ऑफ नाइन होता है और burn का सरफेस एरिया अपन किस प्रकार से जो है वो एस्टिमेट करते हैं। उसके बाद में अपन ने पढ़ा burn की क्या पैथोफिजियोलॉजी रहती है, किस प्रकार से जो है वो burn के अंदर हाइपोवोलेमिक और जो है सर्कुलेटरी शॉक देखने को मिलता है। आज अपन डिस्कस करने वाले हैं burn का मैनेजमेंट, कि burn अगर किसी पेशेंट के अंदर हुआ है किसी भी कारण की वजह से तो उसका First Aid किस प्रकार से किया जाएगा, हॉस्पिटल पहुंचने के बाद में उसको किस प्रकार से मैनेज किया जाएगा और किस किस फेज़ के अंदर जो है वो इसका ट्रीटमेंट किया जाएगा। तो burn के मैनेजमेंट के अंदर जो पहला फेज आता है वो आता है आपका इमरजेंट फेज। इमरजेंट मतलब जैसे ही burn किसी पेशेंट के अंदर हुआ है तो इमीडिएटली जो है वो अपने को क्या करना है, किसी भी कारण की वजह से अगर किसी पेशेंट के अंदर burn होता है तो आपको पता लगा है तो इमीडिएटली आपको क्या करना है, keep the patient away from burn. जब जहाँ पे भी burn एरिया है, burn का सोर्स है, उसको सबसे पहले जो है वो पेशेंट को रेस्क्यू करना है, उस साइट से पेशेंट को दूर लेकर जाना है, ये आपका पहला एम होना चाहिए। उसके बाद में क्या करना है, assess for A B C, मतलब एयरवे, ब्रीदिंग और सर्कुलेशन को आपको असेस करना है। अगर पेशेंट जो है वो सर्कुलेटरी फेलियर के अंदर है तो आपको जो है इमीडिएटली सीपीआर स्टार्ट करना है। अगर पेशेंट जो है वो एयरवे नहीं कर पा, मतलब एयरवे जो है वो मेंटेन नहीं कर पा रहा है, ब्रीदिंग मेंटेन नहीं कर पा रहा है, तो एयरवे के अंदर किसी प्रकार की चोकिंग हो सकती है, किसी प्रकार का एडिमा अगर पेशेंट के अंदर डेवलप हुआ है, इनहेलेशन अगर इंजरी पेशेंट के अंदर हुई है, तो उस स्थिति के अंदर क्या करना है, एयरवे को मेंटेन करना है, देखना है किसी प्रकार की जो है वो पेशेंट चोक तो नहीं कर रहा है, या फिर जो है वो पेशेंट का जो एडिमा की वजह से या फिर म्यूकस की वजह से पेशेंट का जो एयरवे है वो इंटेक्ट है या नहीं है, ये आपको चेक करना है, एयरवे को मेंटेन करना है। उसके बाद में पेशेंट का ब्रीदिंग पैटर्न चेक करना है कि पेशेंट का ब्रीदिंग जो है वो प्रॉपर जो है वो है या नहीं है, रेस्पिरेटरी रेट जो है वो नॉर्मल है या बहुत ज़्यादा जो है वो टेकिपनिक तो पेशेंट नहीं है या बहुत ज़्यादा जो है वो ब्रेडिपनिया में पेशेंट तो नहीं है। ऐसी स्थितियाँ अगर है तो हाई फ्लो ऑक्सीजन जो है वो आपको देनी है और 100% जो O2 है वो आपको नॉन रिब्रीदर मास्क के द्वारा आपको क्या करना है, पेशेंट को लगाना है। उसके अलावा अगर मैकेनिकल वेंटिलेशन के लिए आप असेस कर सकते हैं, अगर मैकेनिकल वेंटिलेशन की अगर पेशेंट को ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा burn है, मेजर burn अगर किसी पेशेंट के अंदर हुआ है तो मैकेनिकल वेंटिलेशन जो है वो पेशेंट है उसके लिए असेस किया जा सकता है। ये मेजर burn अगर जो है वो समय पे हॉस्पिटल पहुंच जाता है तो ये सारी चीज़ें अपन कर सकते हैं। नॉर्मली एबीसी अगर नॉर्मल है तो आपको क्या करना है, जो भी सरफेस burn हुआ है उसको क्लीन क्लोथ से क्या करना है, कवर करना है पेशेंट को।
क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, पेशेंट का जो है वो burn एरिया है वो यहाँ पे एक्सपोज हो रहा है, बहुत ज़्यादा जो है वो जल चुका है एरिया, तो उसको प्रिवेंट करने के लिए आपको क्या करना है, burn को क्लीन क्लोथ्स हैं, अगर आपके पास में स्टेराइल है तो उसको क्या करना है, burn के सरफेस एरिया को कवर करना है और जल्दी से जल्दी हॉस्पिटल पहुँचाना है। और अगर हॉस्पिटल फैसिलिटीज़ आपके पास में अवेलेबल है तो हंड्रेड परसेंट ओ टू आप प्रोवाइड कर सकते हैं या मैकेनिकल वेंटिलेशन के लिए पेशेंट को असेस कर सकते हैं। ये आप इमरजेंसी की स्टेज के अंदर करते हैं। उसके बाद में क्या करना है, जो भी टाइट क्लोथिंग है पेशेंट का उसको क्या करना है, रिमूव करना है, या कोई ज्वेलरी अगर पहन रखी है, क्योंकि burn के अंदर क्या होगा, बाद में जो है वो प्लाज्मा लीकेज होगा, एडिमा की स्थिति डेवलप होगी, तो आगे जाके जो है वो ये जो क्लोथिंग है या फिर ज्वेलरी है ये क्या करेगी, कॉन्स्ट्रिक्ट करेगी, जो आपकी ब्लड सप्लाई है उसको जो है वो कम कर देगी और आगे जाके कंपार्टमेंट सिंड्रोम है वो यहाँ पे कोज कर सकती है। इसके लिए आपको क्या करना है, टाइट क्लोथिंग कपड़े जो भी है, ज्वेलरी जो है वो आपको पेशेंट की रिमूव कर देनी है। जो इजीली रिमूव हो सकता है उसी कपड़े को रिमूव करना है। अगर बहुत ज़्यादा जो है चिपक चुका है तो आपको अभी रिमूव नहीं करना है। Then assess for burn surface area. आपके पास में हॉस्पिटल में जैसे ही पहुंचा है पेशेंट, आपने देखा एबीसी जो है वो प्रॉपर है या नहीं है, आपने ऑक्सीजन लगाया पेशेंट को, मैकेनिकल वेंटिलेशन के लिए असेस किया और मैकेनिकल वेंटिलेटर पे पुट किया अगर पेशेंट को मैकेनिकल वेंटिलेशन की ज़रूरत है। उसके बाद में आपने क्या किया, कॉन्शियसनेस का लेवल चेक किया, पेशेंट का स्टेराइल जो है वो क्लीन क्लोथ से कवर किया पेशेंट को, जो भी कपड़े जो है वो निकाल लिए जितने भी चिपके हुए कपड़े हैं, या फिर ज्वेलरी जो है पेशेंट की वो कॉन्स्ट्रिक्शन नहीं कर ली, आपको क्या करना है, जो भी ज्वेलरी जो है उनको निकाल देना है। उसके बाद में burn सरफेस एरिया आपको, आपको एस्टिमेट करना है। Burn का सरफेस एरिया जो है वो आपने लास्ट क्लास के अंदर देखा होगा कि इस प्रकार से रूल ऑफ नाइन के अनुसार अपन क्या करते हैं, burn के सरफेस एरिया को डिसाइड करते हैं, एस्टिमेशन करते हैं कि किस प्रकार से कितना प्रतिशत एरिया पेशेंट का burn हुआ है। उसके बाद में उसी अकॉर्डिंग अपने को क्या करना है, आईवी फ्लूइड को स्टार्ट करना है burn सरफेस एरिया के अनुसार। अब दूसरा फेज आता है इसके बाद में रिससिटेशन फेज, कि ये जो आप आईवी फ्लूइड स्टार्ट कर रहे हो, ये जो Fluid resuscitation कर रहे हो, ये किस प्रकार से होना चाहिए, कितनी मात्रा में होना चाहिए और किस पेशेंट्स के लिए अपने को कितना जो है इसका डोज देना है, ये आईवी फ्लूइड जो है वो कितना एमएल आपको देना है। तो इसका दूसरा फेज आता है कि जैसे ही इमरजेंसी के अंदर पेशेंट आया, आपने इमरजेंट फेज को जो है वो आपने कंप्लीट कर लिया है, उसके बाद में दूसरा फेज जो है वो Fluid resuscitation phase के अंदर आप आ चुके हैं। इसमें क्या करेंगे, इसमें कुछ फॉर्मूला बताए गए हैं, उनके अनुसार अपन क्या करेंगे, पेशेंट का फ्लूइड का रिससिटेशन करेंगे। सबसे जो ज़्यादा यूज़ में होने वाला फॉर्मूला है वो है आपका पार्कलैंड बैक्स्टर फार्मूला। तो इसमें क्या कर रहे हैं अपन, आईवी फ्लूइड का यूज़ कर रहे हैं, आरएल का यूज़ कर रहे हैं और उसके लिए एक फॉर्मूला है। फॉर्मूला क्या है, चार एम एल यूज़ करेंगे मल्टीप्लाइड बाई पेशेंट का वेट कितना है मल्टीप्लाइड बाई कितना परसेंट बॉडी एरिया burn हुआ है। जैसे आपके पास में एक पेशेंट आया जिसका वजन है कितना, साठ किलो वजन है और उसका आपने burn एरिया जो है वो एस्टिमेट किया कि बीस प्रतिशत burn है। बीस प्रतिशत burn है पेशेंट का, साठ किलो उसका वजन है, तो फ्लूइड कितना जाएगा, फ्लूइड जाएगा चार M L multiplied by sixty K G multiplied by twenty percent body surface area, ये आता है आपका four eight double zero M L. चार हज़ार आठ सौ एम एल आपको फ्लूइड देना है। ये फ्लूइड कितने देर में देना है, ये आपको चौबीस घंटे के अंदर देना है। अब चौबीस घंटे के अंदर किस प्रकार देना है, आधा fluid, half of the fluid वो आपको देना है इनिशियल एट आवर्स के अंदर, और नेक्स्ट जो हाफ है वो आपको देना है नेक्स्ट सिक्सटीन आवर्स। तो आपने एक दिन का फ्लूइड कैलकुलेट किया, साठ के जी का पेशेंट बीस प्रतिशत burn है, तो पार्कलैंड फॉर्मूला के अनुसार चार हज़ार आठ सौ एम एल उसको फ्लूइड जाएगा, जिसमें से आधा मतलब चौबीस सौ एम एल शुरू के आठ घंटे में जाएगा और बचा हुआ चौबीस सौ एम एल वो जाएगा आपके अगले सोलह घंटे में। ये बताया है पार्कलैंड ने, जिसमें फ्लूइड ऑफ चॉइस रहेगा आपका R L, depending on the doctors वो जो है वो ये चेंज किया जा सकता है। दूसरा ऐसा ही फॉर्मूला दिया है कंसेंसस ने। कंसेंसस का फॉर्मूला क्या है, इसके अंदर दो से चार एम एल फ्लूइड देना है multiplied by weight of the patient multiplied by total body surface area percentage. यहाँ पे कितना है, जैसे दो एम एल बताया है एडल्ट्स के लिए, एडल्ट्स के लिए दो एम एल बताया गया है मल्टीप्लाइड बाई साठ। अब जैसे यहाँ पे साठ किलो का पेशेंट है और तीस प्रतिशत burn है तो उसमें आपको देना है छत्तीस सौ एम एल। अब छत्तीस सौ एम एल वही सेम आधा जो है वो आपको आठ घंटे में देना है और आधा बचा हुआ आपको सोलह घंटे में देना है। ये आपका कंसेंसस का फॉर्मूला सेम लगभग ऐसा ही है, लेकिन इसने आगे डिवाइड कर दिया कि एडल्ट्स के अंदर दो एम एल देना है। यहाँ पे जो फॉर्मूला है इसके अंदर दो एम एल रखेंगे, बच्चों के अंदर तीन एम एल रखेंगे। अगर इलेक्ट्रिकल burn हुआ है, अगर इलेक्ट्रिकल शॉक की वजह से burn हुआ है तो उसमें चार एम एल रखेंगे। तो यहाँ पे जैसे ये जो चार एम एल आ रहा था ये आप यूज़ कर रहे हैं इस फॉर्मूले के अनुसार इलेक्ट्रिकल burn के अंदर। अगर पीड्स में है तो यहाँ पे तीन एम एल कर देंगे, अगर एडल्ट्स के अंदर है तो आपको दो एम एल करना है। इतना ही डिफरेंस है इन दोनों के अंदर, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, दोनों लगभग एक जैसे फॉर्मूला है, लेकिन इस इसने क्या है अलग अलग क्लासीफाई कर दिया।
अब एक तीसरा फॉर्मूला आता है इवांस का फॉर्मूला। इवांस ने क्या बोला है, इवांस का फॉर्मूला क्या कहता है कि केवल फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट्स की ही ज़रूरत नहीं होती, यहाँ पे कोलोइड्स जैसे कि एल्बुमिन वगैरह है उसकी भी ज़रूरत होती है, क्योंकि यहाँ पे प्लाज्मा लीकेज जो है वो लगातार होता रहेगा, एडिमा होता रहेगा। तो उसको कम करने के लिए आपको क्या करना है, कोलोइड्स का यूज़ भी करना है। तो इवांस ने क्या बोला है, फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट के साथ में कोलोइड्स का यूज किया जाएगा। इनका जो है वो कितना रहेगा, इनका जो मात्रा है वो कितनी रहेगी, colloids one M L multiplied by K G multiplied by total body surface area. मतलब अगर जैसे यहाँ पे 50 किलो का पेशेंट है, 20% burn हुआ है, तो कितना हो गया आपका 1000 एम एल उसको क्या देने हैं, कोलोइड्स देने हैं। उसके साथ में कोलोइड्स के साथ में इतनी ही मात्रा के अंदर आपको क्या देने हैं, इलेक्ट्रोलाइट देने हैं। तो इलेक्ट्रोलाइट कितने हो गए, एक M L multiplied by fifty multiplied by twenty percent burn area, that is equal to thousand M L. एक हज़ार एम एल आपके कोलोइड हो गए, एक हज़ार एम एल आपका इलेक्ट्रोलाइट हो गया। उसके साथ में आपको देना है ग्लूकोज देना है दो हज़ार एम एल, दो लीटर आपको ग्लूकोज देना है। वो कैसे देना है, डी एन एस या डी फाइव आपका ग्लूकोज हो सकता है, और ये दिए देंगे अपन इनसेंसिबल लॉस के लिए। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, depending on the body weight ये 2000 एम एल को अपन कम भी कर सकते हैं, ज़्यादा भी कर सकते हैं, depending on the patient body weight. तो यहाँ पे 1000 एम एल आपके कोलोइड हो गए, 1000 एम एल आपके इलेक्ट्रोलाइट हो गए, और 2000 एम एल आपके क्या हो गए, आपका ग्लूकोज हो गया। अब इसमें क्या करना है, टोटल आपके हो गए 2000, 1000 और 1000, टोटल हो गए आपका 4000 एम एल। अब 4000 एम एल में से हाफ देना है आपको वैसे ही 8 घंटे में, और अगला जो है वो आपको देना है 16 घंटे में। नया कुछ नहीं है इसमें, जो है वो कोलोइड्स को अलग कर दिया है, कोलोइड्स को ऐड कर दिया है एक M L पर K G पर बॉडी सरफेस एरिया, परसेंटेज के अनुसार इसमें कोलोइड्स ऐड कर दिए हैं। बाकी ज़्यादा डिफरेंस इसमें, इसमें भी नहीं है। इसमें भी सेम आधा फ्लूइड 8 घंटे में दे रहे हैं, आधा फ्लूइड जो है वो अगले 16 घंटे में देने हैं। ये पहले दिन की बात है। अगले दिन में क्या कर रहे हैं, अगले दिन में क्या कर रहे हैं, ये जो आप 2000 एम एल इलेक्ट्रोलाइट और कोलोइड्स दे रहे थे इनको आधा कर देंगे और सेम अमाउंट के अंदर अपन क्या कर रहे हैं, ग्लूकोज का यूज़ कर रहे हैं। तो इसमें क्या होगा, 500 एम एल कोलोइड ले लेंगे, 500 एम एल इलेक्ट्रोलाइट ले लेंगे और 2000 एम एल आपका ग्लूकोज ले लेंगे। टोटल 3000 एम एल अगले दिन आपको देना है। तो इवांस फॉर्मूला के अनुसार कोलोइड्स को ऐड कर दिया है यहाँ पे, बाकी आपका लगभग सेम वैसा ही है। इनिशियल 8 आवर्स में, नेक्स्ट जो है वो आप आपको 16 घंटे के अंदर देना है। अब ब्रूक आर्मी फॉर्मूला ये क्या कहता है, ये जो इवांस फॉर्मूला है इन्होंने क्या करा, वन एम एल जो है वो पर के जी आपने क्या किया यहाँ पे कोलोइड्स को ऐड किया है। लेकिन ब्रूक आर्मी फॉर्मूला क्या कहता है, ब्रूक आर्मी फॉर्मूला कहता है कि इतना ज़्यादा कोलोइड्स का यूज़ करना जो है वो ठीक नहीं है। इसमें क्या करेंगे अपन, इलेक्ट्रोलाइट्स में मिला देंगे। पॉइंट फाइव एम एल जो है वो आप इलेक्ट्रोलाइट रखो, पॉइंट फाइव एम एल जो ये वाले कोलोइड्स का पार्ट था वो इसमें मिला दो, और यहाँ पे केवल पॉइंट फाइव एम एल पर के जी पर सर बॉडी सरफेस एरिया आपको रखना है। तो यहाँ पे क्या कर रहे थे अपन, ये जो हज़ार एम एल यूज़ कर रहे थे, यहाँ पे आपको पाँच सौ एम एल ही कोलोइड यूज़ करना है और इलेक्ट्रोलाइट आपको क्या करना है, पंद्रह सौ एम एल यूज़ करना है, और बाकी जो आपका ग्लूकोज है वो सेम आपका दो हज़ार एम एल रहेगा। तो ब्रूक आर्मी फॉर्मूला क्या कहता है, कोलोइड्स का point five M L पर के जी पर body surface area that is equal to five hundred M L, उसके साथ में इलेक्ट्रोलाइट एक पॉइंट पाँच एम एल गुणा के जी गुणा टोटल बॉडी सरफेस एरिया, वो हो गया आपका पंद्रह सौ एम एल, और ग्लूकोज हो गया आपका दो हज़ार एम एल। तो लगभग वही चार हज़ार एम एल आपको इसमें भी फ्लूइड देना है। तो ये चार फॉर्मूला के अनुसार जो है वो अलग-अलग क्लिनिकल सेटिंग के अंदर अलग-अलग डॉक्टर्स की जो है वो अलग-अलग फिजिशियंस की अलग-अलग चॉइस होती है कि किस प्रकार से वो फ्लूइड का रिप्लेसमेंट या फ्लूइड का रिससिटेशन करने वाले हैं। पार्कलैंड फॉर्मूला चार M L पर के जी पर बॉडी सरफेस एरिया, कंसेंसन फार्मूला दो से चार एम एल पर के जी पर बॉडी सरफेस एरिया, दो एम एल एडल्ट्स के लिए, पीड्स के लिए तीन एम एल और इलेक्ट्रिकल burn के लिए चार एम एल यूज़ करना है। इवांस फार्मूला क्या कहता है, फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट के साथ में अपन क्या देंगे, कोलोइड्स का यूज़ करेंगे, एक एम एल पर के जी पर बॉडी सरफेस एरिया के साथ में कोलोइड, एक एम एल पर के जी पर बॉडी सरफेस एरिया परसेंटेज के साथ में क्या करना है आपको, इलेक्ट्रोलाइट देना है और दो हज़ार एम एल ग्लूकोज देना है। ब्रूक आर्मी फार्मूला क्या कहता है, इतना ज़्यादा कोलोइड देने की जरूरत है नहीं, आप पॉइंट फाइव एम एल जो है वो ग्लूकोज पॉइंट फाइव एम एल आप क्या कर सकते हैं पर के जी पर बॉडी सरफेस एरिया परसेंटेज के अनुसार अपन क्या कर सकते हैं, कोलोइड्स का यूज़ कर सकते हैं, बाकी आप इलेक्ट्रोलाइट्स के अंदर इसको ऐड कर दो। तो ये चार फॉर्मूला के अनुसार अपन क्या करते हैं, फ्लूइड का रिससिटेशन करते हैं, क्योंकि इनिशियल स्टेज के अंदर सबसे बड़ी रिस्क जो रहती है वो रहती है आपकी सर्कुलेटरी शॉक की। जो भी burn के पेशेंट हैं, अगर आप डेथ का कारण भी देखें तो सर्कुलेटरी जो शॉक है वो आपका इंपॉर्टेंट कॉज रहता है, क्योंकि यहाँ पे फ्लूइड लॉस हुआ है burn की वजह से, उसके साथ साथ में जो है वो आपका इंट्रावस्कुलर जो है वो फ्लूइड है, प्लाज्मा है, वो भी यहाँ पे क्या हो गया, एक्स्ट्रा सेलुलर कंपार्टमेंट के अंदर आ गया है। तो दोनों वजह की वजह से क्या हो सकता है, पेशेंट के अंदर सर्कुलेटरी शॉक देखने को मिल सकता है। इसीलिए जैसे ही इमरजेंट फेज आपका कंप्लीट होता है, आपने सर्कुलेशन मेंटेन किया, पेशेंट का ब्रीदिंग जो है, एयरवे है, वो सब मेंटेन किया, जो है पेशेंट की ज्वेलरी है और जो भी आपने कॉन्स्ट्रक्टिव क्लोथिंग है उसको रिमूव किया, उसके बाद में इनिशियली जो आपने इमीडिएटली क्या कर दिया है आपने, जो आईवी कैनुला के थ्रू अपन क्या कर रहे हैं, फ्लूइड का रिससिटेशन यहाँ पे करने वाले हैं, जिसमें क्या कर रहे हैं अपन इस फॉर्मूलाज के चार फॉर्मूलाज के द्वारा अपन क्या कर सकते हैं, फ्लूइड का रिससिटेशन कर सकते हैं। नेक्स्ट जो है वो तीसरा जो फेज है वो आता है आपका एक्टिव और इंटरमीडिएट फेज, जिसके अंदर अपन क्या करने वाले हैं, ये जो पेशेंट जिसका रिससिटेशन हो रहा है इनका आगे जो है वो वुंड्स का मैनेजमेंट किस प्रकार से जो है वो न्यूट्रिशनल सपोर्ट देना है, किस प्रकार से इन्फेक्शन का प्रिवेंशन करना है, वो अपन अगले फेज के अंदर पढ़ते हैं। Fluid resuscitation के बाद अपन तीसरे फेज की बात कर रहे हैं जिसको अपन बोलते हैं एक्यूट या इंटरमीडिएट या एक्टिव फेज।
इमरजेंसी जैसे ही आपने ट्रीट करी, उसके बाद में आपने क्या किया, फ्लूइड का रिससिटेशन किया। अब आके जब कंटिन्यूसली पेशेंट का जो है हॉस्पिटल के अंदर एडमिशन है तो आपको किस किस प्रकार के इंटरवेंशन है वो कंटिन्यूसली जो है वो करने हैं। तो वो आता है आपका एक्यूट इंटरमीडिएट फ़ेज़। तो burn के पेशेंट के अंदर आपको क्या करना है, फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट है उसका बैलेंस जो है वो आपको रेगुलरली मॉनिटर करना है। फ्लूइड का बैलेंस जैसे ही आप फ्लूइड का रिससिटेशन कर रहे हैं तो पेशेंट का यूरिन आउटपुट है वो आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो उसके अनुसार आप क्या कर सकते हैं, फ्लूइड का रिससिटेशन की जो है वो डोज है वो कम या ज़्यादा कर सकता है। तो फ्लूइड का रिप्लेसमेंट डिपेंडिंग ऑन the कि फ्लूइड का बैलेंस किस प्रकार से है। जो टारगेट यूरिन आउटपुट रहेगी वो आपकी रहेगी थर्टी से फिफ्टी एम एल पर आवर। अगर पेशेंट का यूरिन आउटपुट इंप्रूवमेंट हो रहा है, इसका मतलब आपका फ्लूइड जो है वो बैलेंस है या फिर फ्लूइड का रिससिटेशन है वो यहाँ पे इंप्रूवमेंट पेशेंट के अंदर लेके आ रहा है। तो आपको क्या करना है, यूरिन आउटपुट मेजर करना है। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, फोलीज जो है वो कैथेटर आपको इंसर्ट करना है और रेगुलरली हावरली यूरिन आउटपुट है वो आपको चेक करते रहनी है। उस प्रकार से अपन क्या कर सकते हैं, फ्लूइड का रिससिटेशन है उसका जो है वो डोज कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके अलावा इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस है वो भी आपको रेगुलरली चेक करना है। Burn की स्टेट के अंदर क्या होता है, जैसे ही सेल लाइसिस होता है, सेल्स का डिस्ट्रक्शन होता है, इंट्रासेल्यूलर जो आपका केटाइन है वो क्या है आपका पोटेशियम है। तो पोटेशियम क्या करेगा यहाँ पे, उसका लेवल ब्लड के अंदर बढ़ जाएगा और प्लाज्मा लीकेज और फ्लूइड लीकेज की वजह से सोडियम का लेवल है वो इनिशियली कम हो जाएगा। तो इनिशियल स्टेज के अंदर हाइपरकेलेमिया और हाइपोनेट्रीमिया आपको देखने को मिल रहा है। लेकिन जैसे जैसे एडिमा कम होगा, जैसे जैसे फ्लूइड का रिप्लेसमेंट होगा, सोडियम का लेवल है वो वापस जो आपका इंट्रावास्कुलर जो सोडियम लेवल है वो यहाँ पे बढ़ जाएगा और पोटेशियम है वो अचानक से कम हो सकता है। तो ये आपको जो है वो नॉर्मली चेक करते रहना है, इलेक्ट्रोलाइट्स का बैलेंस है वो आपको चेक करते रहना है कि इनिशियल स्टेज के अंदर जब हाइपरकेलेमिया हो रहा है तब भी आपको जो है पोटेशियम वगैरह का लेवल चेक करना है। उस स्टेट के अंदर हाइपरकेलेमिया हो रहा है, हाइपोनेट्रीमिया हो रहा है और आगे जाके वो क्या हो सकता है, जो हाइपोने ये हाइपोकेलेमिया और हाइपरनेट्रीमिया पेशेंट के अंदर जब लॉन्ग स्टेट तक एडमिट है पेशेंट का जो Fluid resuscitation कंप्लीट हो चुका है उसके बाद में ऐसी स्थितियाँ देखने को मिल सकती है। तो आपको क्या करना है, फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस चेक करते रहना है। उसके अलावा पेन का रिलीव करना है। पेशेंट के अंदर बहुत ज़्यादा burn की वजह से क्या हो रहा है, यहाँ पे पेन हो रहा है तो एनाल्जेसिक्स अपन यूज़ कर सकते हैं, एनएसएड्स का यूज़ कर सकते हैं, ओपियोइड्स का यूज़ कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा अगर पेन होता है तो मॉर्फिन, फेंटानिल जैसी ड्रग्स का अपन यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे पेशेंट्स के अंदर बहुत ज़्यादा पेन देखने को मिलता है। Burn के अंदर कोई प्रोसीजर हो रहा है तो उसके पहले भी अपन क्या कर सकते हैं, पेन मेडिकेशन है वो दे सकते हैं। उसके बाद में रेगुलर क्लीनिंग और ड्रेसिंग ऑफ वुंड। पेशेंट का जो भी वुंड है उसको अपन क्या करना है, क्लीन करना है। पेशेंट का जैसे क्लीन वाटर है उसके द्वारा अपन क्या कर सकते हैं, पेशेंट को हाइड्रोथेरेपी दे सकते हैं, रेगुलर क्लीनिंग और ड्रेसिंग करनी है वुंड को, depending on the physician, depending on the सर्जन, वो क्या प्रेफर करते हैं उसके अनुसार अपन को क्या करना है, पेशेंट के वुंड को या तो ओपन रख सकते हैं या फिर जो है वो ड्रेसिंग के द्वारा कवर कर सकते हैं। अगर डिब्राइडमेंट की ज़रूरत है, कुछ ऐसी सेल्स जो वायबल नहीं है, आगे जाके इनमें जो है वो ब्लड सप्लाई नहीं आने वाली और बहुत ज़्यादा जो है वो डिस्ट्रक्शन उनका हो चुका है, इन्फेक्शन को कोज कर सकती है, तो यहाँ पे अपन क्या कर सकते हैं, वुंड का डिब्राइडमेंट कर सकते हैं फोर्से स्टेराइल फोर्सेप्स के द्वारा मैकेनिकल या फिर सर्जिकल डिब्राइडमेंट है वो भी किया जा सकता है। अगर वहाँ की ब्लड सप्लाई इंटेक्ट नहीं है उन टिश्यूज़ के अंदर तो सर्जिकल डिब्राइडमेंट है वो भी burn, जहाँ पे burn टिश्यू है वहाँ पे किया जा सकता है। उसके अलावा इस फेज़ के अंदर अपन क्या करेंगे, टॉपिकल एंटीबैक्टीरियल क्रीम्स का यूज़ करेंगे। नॉर्मली अपन क्या करते हैं, सिल्वर नाइट्रेट और सिल्वर सल्फाडाइजिन का यूज़ करते हैं। ये क्या करेंगे, ये जो हीलिंग है उसको इम्प्रूव कर देगी burn के पेशेंट के अंदर। तो एंटीबैक्टीरियल्स यूज़ कर सकते हैं, silver nitrate, silver sulfadiazine, nitrofurantoin, Betadine, ये सब जो है वो एंटीबैक्टीरियल्स का, टॉपिकल एंटीबैक्टीरियल्स का यूज अपन कर सकते हैं इन पेशेंट्स के अंदर जिनको सुपरफिशियल, पार्शियल या फिर जो है सुपरफिशियल टाइप के burn हुए हैं। उसके अलावा प्रिवेंशन ऑफ इन्फेक्शन, ये आपका मेन फोकस रहता है जब भी आपके पास में क्या है, burn का पेशेंट है, तो एक ऐसा इन्वायरमेंट प्रोवाइड करना है जिसके अंदर क्या है, इन्फेक्शन के सोर्स कम हो, विजिटर्स का है वो आना जाना आप कम कर सकते हैं, प्रोसीजर जो है वो सारे आपको स्टेराइल करने हैं, क्लीन जो है वो आपको गाउन पहन के रखना है, क्लीन जो है वो आपके स्टेराइल ग्लव्स है वो आपको हमेशा यूज़ करना है। जो भी आप आर्टिकल यूज़ कर सकते हैं वो सारे क्या होने चाहिए, आपके स्टेराइल होने चाहिए, जिससे क्या होगा पेशेंट को इन्फेक्शन के चांसेस जो है वो कम से कम रहेंगे, क्योंकि पेशेंट का जो है वो फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है वो यहाँ पे ब्रेक हो चुका है, तो उसकी वजह से रिस्क ऑफ इन्फेक्शन बढ़ेगा, इम्यूनिटी भी पेशेंट की लो रहेगी, न्यूट्रिशनल लेवल भी इस पेशेंट्स के अंदर कम हो सकता है। तो इसी स्थितियों से बचने के लिए आपको क्या करना है, पेशेंट के अंदर इन्फेक्शन को प्रिवेंट करना है। Use of antibiotics, systemic antibiotics भी अपन यूज़ कर सकते हैं। रिस्क ऑफ इन्फेक्शन अगर ज़्यादा है या किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन जो है वो पेशेंट की बॉडी के अंदर मिलता है, रेगुलर आप जब चेकअप करवा रहे हैं, सीबीसी ब्लड जो है वो काउंट्स आप रेगुलरली चेक कर रहे हैं पेशेंट के, या फिर जो भी आपका वुंड है उसका आपने जो भी कल्चर किया है या स्पेसिमेन को सेंड किया है उसकी रिपोर्ट के अनुसार अपन क्या कर सकते हैं, पेशेंट के अंदर एंटीबायोटिक्स का यूज कर सकते हैं। उसके अलावा nutritional support, high protein high calorie diet आपको पेशेंट को देनी है depending on the patient condition. Patient को आरटी लगी हुई है तो उस अनुसार अपन क्या कर सकते हैं, हाई कैलोरी हाई प्रोटीन वाली आरटी फीड जो है वो पेशेंट को दे सकते हैं। आपने जैसे ही इमरजेंसी के अंदर आया, आपने आरटी जो है वो पेशेंट को इंसर्ट करी होगी गैस्ट्रिक लवाज करने के लिए, रिस्क ऑफ एस्पिरेशन से बचने के लिए, तो यहाँ पे भी अपन क्या कर सकते हैं, आरटी फीड का यूज़ कर सकते हैं, हाई प्रोटीन और हाई कैलोरी वाली डाइट का यूज़ करना है। उसके अलावा अगर ये सब चीज़ों से उसके बाद में भी पेशेंट को इतना डीप इंजरी है कि पेशेंट का जो है वो हीलिंग प्रॉपर नहीं हो रही है और पेशेंट का जो लुक है उसमें कुछ अल्ट्रेशन है, तो इसके लिए अपन क्या कर सकते हैं, स्किन ग्राफ्ट्स का यूज़ कर सकते हैं। तो तीन टाइप के ग्राफ्ट है वो अपन यूज कर सकते हैं। जैसे कि ऑटोग्राफ्ट, पेशेंट का एक पार्ट से दूसरे पार्ट में क्या कर रहे हैं अपन, ग्राफ्ट का यूज़ कर रहे हैं। जहाँ से विजिबल एरिया नहीं है वहाँ से अपन एक ग्राफ्ट लेंगे और जो विजिबल एरिया है जहाँ पे ज़्यादा burn हुआ है वहाँ पे क्या कर सकते हैं, इस ग्राफ्ट को यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा एलोग्राफ्ट कि दूसरे ह्यूमन का या फिर कैडेवर का या फिर होमोग्राफ्ट का यूज़ कर सकते हैं अपन पेशेंट के अंदर जिनको क्या हो रहा है, burn की स्थिति डेवलप हो रही है। उसके अलावा हीट्रोग्राफ्ट की दूसरी स्पीसीज जो है उनका भी अपन क्या कर सकते हैं, ग्राफ्ट ले सकते हैं और पेशेंट के जहाँ पे burn हुआ है वहाँ पे अपन इस ग्राफ्ट का यूज़ कर सकते हैं। तो नॉर्मली जो है वो इस टाइप के ग्राफ्ट अपन यूज़ कर सकते हैं जब पेशेंट के अंदर हीलिंग नहीं है और पेशेंट का जो अपीयरेंस है उसमें कहीं पे डिस्टर्ब डिस्टर्बेंस है वो आने की रिस्क है। तो इमरजेंट Fluid resuscitation और तीसरा फेज अपन ने पढ़ा अक्यूट इंटरमीडिएट फेज, जिसके अंदर अपन इस प्रकार से जो है अलग अलग मेजरमेंट्स का यूज़ करते हैं। और चौथा फेज, लास्ट फेज आता है अपना रिहेबिलिटेशन फेज, कि इन स्थितियों से अगर एक पेशेंट गुजरा है तो उसके अंदर बहुत जो है वो टाइप के चेंजेस देखने को मिल सकते हैं, चाहे बिहेवियरल चेंजेज हो, इमोशनल चेंजेज हो, साइकोलॉजिकल चेंजेज हो, पेशेंट जो है वो एंग्जाइटी में रह सकता है, या फिर पेशेंट के अंदर जो है वोकेशनल कुछ ऐसी चीज़ें हो सकती है जिसके कारण वो क्या है आगे जाके अपना जो है वो काम करने में भी जो वो असमर्थ हो। तो ऐसी चीज़ों से बचने के लिए अपने को क्या करना है, रिहेबिलिटेशन करना है, जिसमें क्या कर सकते हैं, फिजियोथेरेपी। अगर लॉन्ग टाइम तक पेशेंट एडमिट रहता है तो उसके अंदर किसी जो है वो पर्टिकुलर ऑर्गन्स है उनमें वो मूवमेंट देखने को नहीं मिल सकता है, या फिर जो इतनी ज़्यादा जो है वो मसल एक्टिविटी वो है नहीं रहेगी, तो उसकी वजह से क्या हो सकता है पेशेंट को आगे जाके काम करने में या कुछ भी करने में दिक्कत आ सकती है, डेली लाइफ की एक्टिविटीज़ करने में दिक्कत आ सकती है। फिजियोथेरेपी देनी है, पेशेंट को साइकोलॉजिकल सपोर्ट देना है, एंग्जाइटी से बाहर निकालना है पेशेंट को। वोकेशनल ट्रेनिंग दे सकते हैं अपन, जैसे ही पेशेंट जो है डिस्चार्ज होने वाला है या ऐसी स्थिति में है कि वो अब ट्रेनेबल है, तो उस स्थिति में क्या करना है, पेशेंट को वोकेशनल ट्रेनिंग है वो प्रोवाइड कर सकते हैं और पेशेंट को बिहेवियरल सपोर्ट है वो पेशेंट को देना है। तो ये आता है burn का चौथा फेज, रिहेबिलिटेशन फेज। तो आज अपन ने चार फेज के अंदर पेशेंट का मैनेजमेंट, burn का मैनेजमेंट पढ़ा, जिसके अंदर इमरजेंसी में आपको क्या करना है, First Aid क्या करना है, उसके बाद में दूसरा फेज पढ़ा जिसके अंदर फ्लूइड का रिससिटेशन कर रहे हैं अलग अलग फार्मूलाज के अनुसार। तीसरे फेज के अंदर कंटिन्यूसली वुंड की care, prevention of infection, patient का न्यूट्रिशनल सपोर्ट है, वो सब चीज़ें देखा। और लास्ट के अंदर अपन ने पढ़ा रिहेबिलिटेशन इन पेशेंट्स का किस प्रकार से किया जाएगा, बिहेवियरल, इमोशनल, साइकोलॉजिकल सपोर्ट देके और वोकेशनल ट्रेनिंग विथ फिजियोथेरेपी और बहुत सारे अलग मेजरमेंट्स जो है वो कर सकते हैं। तो ये अपन ने पढ़ा burn का मैनेजमेंट। Thank you.